अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमती धातुओं की बढ़ी हुई डिमांड और भारत में जारी लोकसभा चुनाव के बीच सोने और चांदी की कीमतें लगातार बढ़ रही है। मंगलवार को 24 कैरेट 10 ग्राम सोने की कीमत छिहत्तर हजार सौ रुपए पर पहुंच गई, जबकि चांदी की कीमत अपने ऑल टाइम हाई चौरानवे हजार नौ सौ रुपए प्रति किलो पर पहुंच गई है। सराफा व्यापारियों के अनुसार अगले कुछ दिनों तक सोने और चांदी की कीमत में और इजाफा होने की संभावना बनी हुई है। जयपुर सराफा एसोसिएशन के पंकज सोनी ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चल रहे विवाद और भारत में जारी लोकसभा चुनाव की वजह से शेयर मार्केट में उतार चढ़ाव का दौर है। बाजार की इस स्थिति के बाद आम आदमी के साथ व्यापारी भी सोने और चांदी में निवेश करना पसंद कर रहे हैं। दुनिया भर में बढ़ रहे तनाव के बाद वित्तीय अनिश्चितता के हालात पैदा होने के डर से दुनिया भर के केंद्रीय बैंक सोने और चांदी में निवेश कर रहे हैं, जिससे लगातार सोने और चांदी की कीमत में इजाफा हुआ है। ऐसे में कीमती धातुओं की कीमत में बढ़ोतरी का सिलसिला जून तक जारी रहने की संभावना है। जयपुर सर्राफा कमेटी की ओर से जारी भाव के अनुसार जयपुर में 10 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत छिहत्तर हजार सौ रुपए पर आ गई है, जबकि 22 कैरेट प्रति 10 ग्राम सोने की कीमत इकहत्तर हजार पाँच सौ रुपए पहुंच गई है। सोना 18 कैरेट इकसठ हजार तीन सौ रुपए प्रति 10 ग्राम और 14 कैरेट पचास हजार तीन सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया है। वहीं चांदी रिफाइन की कीमत बढ़कर चौरानवे हजार नौ सौ रुपए प्रति किलो पर पहुंच गई है। इस प्रकार बाजार में सोने और चांदी की कीमतों में यह तेजी अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रमों और चुनावी माहौल के बीच निवेशकों की बढ़ती रुचि का परिणाम है। आने वाले दिनों में कीमती धातुओं की कीमतों में और वृद्धि देखी जा सकती है।